प्यारे बच्चों नमस्कार। आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा छः विषय सामाजिक विज्ञान इतिहास के अंदर पाठ चार सोलह महाजनपद करने वाले हैं। तो जो बच्चे चैनल पर नए हैं या जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, अपने साथियों को शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं आज की इस क्लास का कार्यपत्रक एक। प्राचीन काल में ग्राम के मुखिया को ग्रामणी कहते थे और अब ग्राम के मुखिया को क्या कहते हैं? तो प्यारे बच्चों सभी को पता है क्या कहते हैं, सरपंच कहते हैं। प्रशासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम होती है। अपने ग्राम का नाम बताओ तो आपको अपने गांव का नाम लिखना है। जैसे मैंने यहाँ अगर अपने गांव का नाम लिखना हो तो मैं लिख देता हूँ शाहपुरिया। शाहपुरिया। अपने परिवार के मुखिया का नाम आपको लिखना है। अगर गांव के मुखिया का नाम पूछे तो सरपंच का नाम लिखना है। परिवार के मुखिया का नाम लिखना है तो आप क्या करोगे, यहाँ अपने घर के मुखिया का नाम, जैसे दादाजी हैं तो दादाजी लिख सकते हो, पापा जी हैं तो पापा जी से लिख सक लिख सकते हो पापा जी का। तो ये है खुद के लिए। आगे है कार्यपत्रक दो, मानचित्र में देखकर महाजनपदों की राजधानी उनके संबंधित बॉक्स में लिखो। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर देखो कंबोज है, इसकी राजधानी हाटक या रायपुर है, गांधार की तक्षशिला है, इस तरीके से कुरु की इंद्रप्रस्थ है। इनके नीचे इनकी राजधानियाँ दी हुई लाल अक्षरों में, तो वो आपको देख करके आगे एक बॉक्स दिया है, उस बॉक्स के अंदर भरनी है। जैसे कंबोज की हाटक या राज रायपुर, गांधार की तक्षशिला, तो इस तरीके से दो तीन मैंने लिख के दिखाई है, तो आप इनको पूरा यहाँ लिखोगे इस बॉक्स के अंदर। आगे भारत के राज्यों का मानचित्र विद्यार्थियों को दिखाकर उनके याद उन्हें याद करवाएं। जम्मू एवं कश्मीर ऊपर, फिर पंजाब, यहाँ हरियाणा, तो ये आप इस को देखेंगे और इनकी राजधानियों को आपको याद करना है। और अगर आपको कुछ इसके बारे में लिखना हो, जैसे मैंने यहाँ पर कुछ एक लिखा है अलग से, 20 जनवरी 2020 को दादरा एवं नगर हवेली तथा दमन एवं द्वीप को मिलाकर एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। जम्मू एवं कश्मीर का राज्य का दर्जा समाप्त कर दिया गया है। अगस्त 2019 में जम्मू और कश्मीर को विभाजित करके जम्मू और कश्मीर तथा लद्दाख नामक दो केंद्र शासित प्रदेश स्थापित कर दिए गए हैं। तो ये कुछ नई जानकारी थी भारत के मानचित्र के बारे में। तो आपको इन सब राज्यों के नाम याद करने हैं, इनकी राजधानी आपको याद करनी है। तो आप हरियाणा के अंदर रहते हैं तो हरियाणा की राजधानी क्या है प्यारे बच्चों? चंडीगढ़ है। तो आपको ये जानकारी होनी चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ कि अध्याय जो चार था सोलह महाजनपद आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।